नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से Quality Education पर हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आप सभी लोगों ने थंबनेल से देख लिया होगा कि अब जो है वो आप सभी के लिए राजस्थान भूगोल एवं अर्थव्यवस्था का एक बहुत ही बड़ा समुद्र वाला जो है वो कोर्स आ चुका है। यानी कि जिस कोर्स से बाहर कुछ भी राजस्थान का कोई सा भी जो है वो एग्जाम नहीं रहने वाला है। कहने का मतलब ये है, चाहे आप RAS की तैयारी करो, चाहे आप SI की तैयारी करो, चाहे आप अध्यापक भर्ती की करो, चाहे फर्स्ट ग्रेड की, चाहे असिस्टेंट प्रोफेसर की, यानी कि किसी भी एग्जाम की आप तैयारी करो, जिस एग्जाम के अंदर राजस्थान भूगोल एवं अर्थव्यवस्था है उस एग्जाम के लिए एक ऐसा शानदार वाला जो है वह आपके लिए कोर्स आ चुका है, जिस कोर्स में राजस्थान भूगोल के सारे के सारे टॉपिक, साथ साथ में राजस्थान इकोनॉमी के सारे के सारे टॉपिक आपको मिलने वाले हैं। अभी अपन सिलेबस के ऊपर भी डिस्कशन करेंगे कि क्या अपन सिलेबस इसमें रखेंगे, यानी कि कौन-कौन से टॉपिक अपन पढ़ने वाले हैं। उससे पहले जो है मैं आप सभी को कोर्स के बारे में जानकारी बता देता हूं कि कोर्स जो है वो किस प्रकार से अपना रहने वाला है। तो पहली चीज तो यही होगी कि जो अपना कोर्स है वो राजस्थान भूगोल एवं अर्थव्यवस्था का कोर्स रहने वाला है, पहली चीज। दूसरी चीज, कोर्स के अंदर इंपॉर्टेंट चीजें क्या-क्या रहेगी, तो सबसे पहली चीज है आर्थिक समीक्षा 2022-23, यानी कि नवीनतम जो आर्थिक समीक्षा है इसके हिसाब से जो है वो आपको अपडेट मैटर मिलेगा, बिल्कुल नवीनतम आंकड़ों के साथ में जो है वह आपको अपडेट मैटर मिलने वाला है, पहली चीज। दूसरी चीज, नए डिस्ट्रिक्ट के हिसाब से जो भी अपडेट हो सकता है, मैं यह नहीं कहता हूं कि पूरी की पूरी ज्योग्राफी बदल गई है, राजस्थान भूगोल के अंदर जो है या फिर राजस्थान इकोनॉमी के अंदर जो है वो नए डिस्ट्रिक्ट और नए संभाग के कारण कौन-कौन से नए परिवर्तन पूछे जा सकते हैं एग्जाम के अंदर आने वाले एक साल के अंदर या डेढ़ साल के अंदर, वो अपन देखेंगे। साथ साथ में राजस्थान अर्थव्यवस्था जो है या फिर राजस्थान की जो आर्थिक समीक्षा है वो 22-23 अपन पढ़ेंगे इस कोर्स के अंदर। फरवरी के बाद में जो है वो नई आर्थिक समीक्षा आएगी तो वो आपके अपडेट हो जाएगी, यानी कि ये कोर्स जो है वो चलने वाला कोर्स है, आपके रोकने वाला नहीं है कि भाई इसको ले लिया फिर आगे समस्या होगी। आगे जो भी मैटर अपडेट होगा वैसे वैसे आपके लिए अपडेट भी कर दिया जाएगा समय रहते हुए। तो पहली चीज तो ये ध्यान रखना है, अभी जो है वो नवीनतम आर्थिक समीक्षा नए जिलों के हिसाब से जो भी प्रश्न बन सकते हैं वो साथ साथ में अपन अपडेट देखेंगे। तीसरी चीज, नवीनतम वन रिपोर्ट अपन देखेंगे, नवीनतम कृषि रिपोर्ट अपन देखेंगे, नवीनतम पशु गणना, जनगणना, यानी कि जो भी नवीनतम जो आंकड़े हैं वो सारे के सारे आपको इस कोर्स के अंदर मिलने वाले हैं। साथ साथ में एक इंपॉर्टेंट आप सभी के लिए न्यूज और सबसे इंपॉर्टेंट चीज इसके अंदर कि कोर्स के साथ में आपको ऑनलाइन टेस्ट सीरीज जो है वो क्या मिलने वाली है, फ्री में मिलने वाली है। यानी कि अगर आप कोर्स लेना चाहते हैं तो इस कोर्स को अगर लेंगे तो उसके साथ में आपको ऑनलाइन टेस्ट सीरीज राजस्थान भूगोल एवं अर्थव्यवस्था की फ्री मिलेगी। वो कैसे मिलेगी वो भी मैं अभी आपको बताऊंगा, वो भी इसमें आपको ध्यान रखना है। साथ साथ में राजस्थान की सभी भर्तियों के लिए यह उपयोगी है, क्योंकि किसी भी भर्ती की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप एलडीसी की करो, चाहे सीईटी की करो, चाहे आप जो है वो थर्ड ग्रेड की करो, यानी कि कुछ ऐसे टॉपिक होते हैं जो उसमें है उसमें नहीं है, उसमें है उसमें नहीं है, तो ऐसी समस्या से आपका जो है वो निदान मिल जाएगा, यानी कि समाधान मिल जाएगा। आपको इसके अंदर सारे के सारे टॉपिक मिलेंगे। अभी अपन देखेंगे कितने टॉपिक जो है वो अपन पढ़ने वाले हैं। इसके अलावा तीसरी चीज, बिल्कुल जीरो से शुरुआत होगी, यानी कि अगर कोई पहली बार भी राजस्थान ज्योग्राफी और इकोनॉमी पढ़ेगा तो उसके लिए भी ये बिल्कुल जीरो लेवल से शुरुआत होगी, यानी कि बहुत अच्छे से उसको समझ में आएगी कि राजस्थान नाम कहां से आया, यहां से लेकर पूरा का पूरा विस्तारित रूप में जो है उसको अपन जीरो टू जो है वह हाई लेवल तक पढ़ाने वाले हैं। पूरी तरह से आपको डिजिटली जो है वो पैनल के वीडियो मिलेंगे अपने Quality Education एप्लीकेशन के ऊपर, साथ साथ में आपको पीडीएफ जो है वो भी इसमें उपलब्ध होने वाली है। तो पहली चीज आती है सबसे इंपॉर्टेंट कि रेट क्या रहने वाली है। तो कोर्स की जो प्राइस है वो रहने वाली है 499। देखिए आपको हो सकता है ये प्राइस ज्यादा लगे, ये प्राइस इसलिए ज़्यादा नहीं है क्योंकि इस 499 के अंदर आपको 100 प्लस जो है यानी कि 100 घंटे से प्लस जो है वो क्लासें मिलने वाली है केवल 499 के अंदर। साथ साथ में आपको टेस्ट सीरीज जो है वो और फ्री में मिल रही है, यानी कि अगर आप किसी भी भर्ती की राजस्थान में तैयारी कर रहे हो उसमें राजस्थान ज्योग्राफी और इकोनॉमी आपके लिए ये कोर्स सफिशियंट है। आप भले भर्ती चेंज कर लो लेकिन आपके ये कोर्स यही चल जाएगा, क्योंकि कहीं परिवहन है, कहीं पशुधन है, कहीं क्या है, कहीं क्या है, सारी चीजें कवर हो जाएगी। अभी आप सिलेबस में देखोगे तो आपको पता भी चल जाएगा। तो 499 जो है इसमें आपको यह कोर्स मिलेगा, जिसके साथ में आपको एक टेस्ट सीरीज जो है वो भी फ्री में मिलने वाली है। टेस्ट सीरीज की भी अपन बात करेंगे कि टेस्ट सीरीज कैसे क्या रहने वाली है। राजस्थान भूगोल एवं अर्थव्यवस्था का ये आपका कोर्स है, बहुत ही शानदार जो है वो कोर्स रहने वाला है। एकदम शानदार तरीके से अपन जो है वो इसमें राजस्थान ज्योग्राफी पढ़ेंगे और 499 के अंदर ये रहेगा, जिसमें आपको टेस्ट सीरीज बेसिकली साथ में फ्री मिलेगी। टेस्ट सीरीज ये है आपके सामने। टेस्ट सीरीज की मैं एक बार जानकारी सारी की सारी आपको बता देता हूं। राजस्थान भूगोल एवं अर्थव्यवस्था ये टेस्ट सीरीज अगर कोई मान लीजिए कि कोर्स अगर नहीं लेना चाहता है, यानी कि केवल टेस्ट सीरीज लेना चाहता है, तो उनके लिए ये 99 रुपीज में, यानी कि 99 के अंदर, 99 रुपए के अंदर उनको केवल टेस्ट सीरीज भी मिल जाएगी। लेकिन जो कोर्स खरीदेगा राजस्थान भूगोल एवं अर्थव्यवस्था को, उसको जो है वह ये टेस्ट सीरीज फ्री में मिलेगी, यानी कि कोर्स के साथ में यह 99 की टेस्ट सीरीज फ्री में मिलने वाली है। इस ऑनलाइन टेस्ट सीरीज के अंदर क्या क्या रहने वाला है, तो इसमें जो है वो टोटल टेस्ट जो है वह आपके लिए 30 रहने वाले हैं, यानी कि कुल टेस्ट की संख्या होगी 30। प्रत्येक टेस्ट के अंदर कुल प्रश्नों की संख्या होगी 20। अब 20 क्वेश्चन भी इसलिए रखे गए हैं कि आपको बिल्कुल एकदम क्वालिटी मैटर, यानी कि बहुत ही अच्छे जो है वो क्वेश्चन मिलने वाले हैं। क्वेश्चन भले ही 20 होंगे लेकिन आपके पूरे के पूरे टॉपिक को ये कवर करवाने वाले क्वेश्चन रहेंगे। 30 जो है वह अपने इसमें टेस्ट रहने वाले हैं, यानी कि 30 इंटू बीस लगभग 600 जो है वह आपके क्वेश्चन मिल जाएंगे। और इन 30 टेस्ट के अंदर से जो है वह राजस्थान भूगोल के 17 टेस्ट होंगे लगभग। जो है अपन अभी सिलेबस में भी बात करेंगे तो सिलेबस के अंदर जब हम देखेंगे तो 17 टेस्ट जो है वह ऐसे हैं जो कि आपके वन डे एग्जाम में पूछे जाते हैं। 17 टॉपिक जो ऐसे हैं, उन 17 टॉपिक के 17 टेस्ट आपको मिलने वाले हैं राजस्थान भूगोल में। साथ साथ में राजस्थान अर्थव्यवस्था के जो है वो अपन रखेंगे 7 टेस्ट, यानी कि इस राजस्थान अर्थव्यवस्था के 7 टॉपिक है, उनको 7 टेस्ट के माध्यम से अपन कवर करेंगे। और उसके बाद में ये हो जाएंगे आपके 23 के आसपास, 24 जो है वो आपके टेस्ट हो जाएंगे। 24 के बाद में 6 टेस्ट जो है वह आपको फुल लेंथ के मिलेंगे, जो कि आपके संपूर्ण सिलेबस के ऊपर रहेंगे। इन फुल लेंथ वाले जो टेस्ट है इनके अंदर और भी वृद्धि की जा सकती है समय के साथ में।
ठीक है, तो ये एक प्रकार से आपके लिए न्यूज है कि जिसमें आपको 30 टेस्ट मिलेंगे, 17 हो जाएंगे राजस्थान ज्योग्राफी, 7 हो जाएंगे राजस्थान इकोनॉमी, 6 हो जाएंगे कंप्लीट राजस्थान ज्योग्राफी और इकोनॉमी के। प्लस इन 6 के अलावा भी उधर आपको आने वाले समय में और टेस्ट बढ़ा दिए जाएंगे, तो ये 30 से ज़्यादा ही होंगे। अभी आपको 600 क्वेश्चन जो है वो इस टेस्ट सीरीज से मिलने वाले हैं केवल निन्यानवे रुपये में, अगर आप अलग से लेना चाहें तो। अन्यथा अगर आप कोर्स लेना चाहें तो इस कोर्स के साथ में भी जो है वह आपके पूरा का पूरा यह मटेरियल आपको फ्री मिलेगा जो टेस्ट सीरीज वाला है तो। ठीक है, ये आपके हो जाता है एक प्रकार से जानकारी किसके बारे में, टेस्ट सीरीज के बारे में या फिर अपने कोर्स के बारे में। अब हम जो है वो आगे चर्चा करेंगे कि जो आपका सिलेबस है, यानी कि इस कोर्स के अंदर अपन कौन-कौन सा सिलेबस यानी कि कौन-कौन से टॉपिक को अपन कवर करने वाले हैं जिसमें राजस्थान के सभी एग्जाम जो है वो कवर हो जाए। ठीक है, तो यहां से जो है वो हम देखेंगे, जैसे कि सबसे पहला टॉपिक आपका रहेगा राजस्थान का सामान्य परिचय। राजस्थान का सामान्य परिचय जो है ये बेसिकली किसी भी एग्जाम के सिलेबस में डायरेक्टली लिखा हुआ नहीं रहता है, लेकिन इनडायरेक्टली यहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्योंकि सामान्य परिचय में अपन कई सारे टॉपिक करते हैं। जैसे कि इसमें हम पढ़ेंगे राजस्थान का नामकरण, राजस्थान का नाम कैसे आया। जैसे कि इसमें हम पढ़ेंगे राजस्थान में जिला एवं संभागीय व्यवस्था, तो राजस्थान में जो नए जिले बने हैं, नई जो संभागीय व्यवस्था गठित हुई है, तो उसमें अपन दस संभाग एवं पचास जिलों का अध्ययन करेंगे विस्तार से, वो अपने इसी में ही रहने वाला है। राजस्थान का क्षेत्रफल एवं आकृति राजस्थान की कैसी क्या, इसके ऊपर चर्चा करेंगे। राजस्थान की स्थिति एवं विस्तार, राजस्थान का अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार, राजस्थान की जो है वह अपने स्थिति अपन इसके अंदर चर्चा करेंगे। उसी प्रकार से अपने चौथा पॉइंट जो है वह पांचवा पॉइंट जो है वो इसके अंदर रहने वाला है राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय और अंतर्राज्यीय सीमा। ये सारी की सारी चीजें मिलाकर राजस्थान का सामान्य परिचय बनता है। ये हम राजस्थान भूगोल के अंदर जो है वह पहला टॉपिक पढ़ने वाले हैं। इसी प्रकार से आपके जो है वो दूसरा टॉपिक रहने वाला है प्रमुख भू आकृतिक प्रदेश। भू आकृतिक प्रदेश जो है ये लगभग हर सिलेबस के अंदर रहता है। इसमें हम मरुस्थलीय प्रदेश है या फिर अरावली पर्वतमाला है या पूर्वी मैदान है या फिर हाड़ौती का पठार है, इनका अपन विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। तो राजस्थान भूगोल के अंदर यह आपके दूसरा पॉइंट रहने वाला है। तीसरा पॉइंट आपके आएगा प्रमुख नदियां एवं झीलें, यानी कि राजस्थान की जो भी नदियां हैं तीन प्रकार के तंत्र रखते हैं। एक प्रकार का आपके अरब सागर का है, बंगाल की खाड़ी है, आंतरिक प्रवाह है। झीलें जो है वो मीठे पानी की, खारे पानी की झीलें, ये हम विस्तार से पढ़ने वाले हैं। अगला पॉइंट अपना रहेगा प्रमुख सिंचाई परियोजनाएं राजस्थान की और जल संरक्षण की तकनीकें। तो सिंचाई परियोजनाएं जितनी भी है राजस्थान में बहुउद्देश्य है, चाहे वृहद सिंचाई परियोजना है, चाहे मध्यम सिंचाई परियोजना है, चाहे लघु सिंचाई परियोजना है, या फिर अन्य जो भी राजस्थान में जल संरक्षण की परंपरागत तकनीकें हैं वो सारी की सारी अपन देखने वाले हैं। अगला पॉइंट आएगा जलवायु की विशेषताएं। राजस्थान की जलवायु हम पढ़ेंगे, जिसमें राजस्थान के सामान्य रूप से जलवायु वर्गीकरण कितना है, राजस्थान के अंदर कोपेन के द्वारा वर्गीकरण।
थार्नवेट के अनुसार वर्गीकरण, त्रिवार्ता के अनुसार वर्गीकरण, ये हम इसमें देखने वाले हैं। अगले पॉइंट अपन चर्चा करेंगे जैसे कि प्राकृतिक वनस्पति एवं मृदा। तो प्राकृतिक वनस्पति की हम बात करें तो राजस्थान के अंदर जैसे कि प्राकृतिक वनस्पति प्रदेश कितने प्रकार के हैं, जिसमें हम कंटीले वन है कि अर्धशुष्क जो पर्णपाती है, मिश्रित पर्णपाती है, या फिर सागवान के हैं या सदाबहार है, वो अपन देखेंगे। साथ साथ में एक और टॉपिक आपके रहेगा मृदा का। राजस्थान के अंदर जो सॉइल है, जो मृदा है, ये कितने प्रकार की होती है रासायनिक आधार पर। मृदा जो है यह आपके कृषि विभाग ने कितने भागों में बांटा है। नवीन जो मृदा का वर्गीकरण है, एंटीसोल, एरिडिसोल, इंसेप्टिसोल, वर्टिसोल, वो कैसे क्या है उसके बारे में अपन चर्चा करेंगे। तो ये मृदा के टॉपिक जो है इसको अपन विस्तार से पढ़ने वाले हैं। इसके अलावा अगला टॉपिक आता है आपके जैसे कि जैव विविधता एवं इनका संरक्षण। जैव विविधता एवं इनके संरक्षण को लेकर जो है वह आप सभी को पता है कि जैव विविधता के लिए बेसिकली जैसे कि राष्ट्रीय उद्यान है, अभ्यारण्य है, संरक्षित क्षेत्र है, आखेट निषिद्ध क्षेत्र है, या फिर आपके जैसे कि बायोलॉजिकल पार्क है, ये सारे के सारे जो है वह आपके इस जैव विविधता एवं इनके संरक्षण में आता है। जैव विविधता के राजस्थान में कौन कौन से क्षेत्र है उसके ऊपर भी अपन चर्चा करने वाले हैं। अगला पॉइंट आता है जैसे कि परिवहन। परिवहन ऐसा टॉपिक है जो कुछ एग्जाम में होता है, कुछ में नहीं होता है, तो अपन परिवहन को जो है वो विस्तार से पढ़ेंगे, चाहे वो सड़क परिवहन है, चाहे वो रेलवे परिवहन है, चाहे वो वायु परिवहन है। उसके अलावा राजस्थान में नवीनतम नेशनल हाईवे जो है, नेशनल हाईवे की लंबाई कितनी है, स्टेट हाईवे की लंबाई कितनी है, सड़कों का घनत्व क्या है, वो सारी की सारी चीजें हम बिल्कुल अपडेट जो है वो आर्थिक समीक्षा के साथ में पढ़ने वाले हैं। अगला टॉपिक आपको मिलेगा जैसे कि पशुधन। पशुधन भी ऐसा टॉपिक है जो कुछ एग्जाम में है, कुछ में नहीं है। जैसे RS के अंदर पशुधन का टॉपिक नहीं है, लेकिन SI के अंदर जो है वो पशुधन का टॉपिक आपको मिलता है। कहने का मतलब ऐसा है कि इस कोर्स के बाद में आपको अन्य किसी किताब की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, वो आपको नहीं पढ़नी है। पशुधन का जो टॉपिक है बेसिकली पशुधन के अंदर अपन विशेष रूप से राजस्थान में जो भी पशुधन है, पशु गणना जो नवीनतम है वो अपन पढ़ेंगे। साथ साथ में जो है वो पशुधन के टॉपिक के अंदर अपन जैसे कि चर्चा करने वाले हैं, जैसे कि पशुधन के अंदर ही हम चर्चा करेंगे राजस्थान में विभिन्न पशुओं की नस्लें, उन नस्लों के साथ साथ में पशुओं के रोग, उनके अनुसंधान के अंदर ये अपन चर्चा करने वाले हैं इस पॉइंट में। फिर अगला पॉइंट आता है जैसे कि कृषि एवं कृषि जलवायु प्रदेश। अब कृषि का टॉपिक ऐसा है जो कि SI के अंदर नहीं है, लेकिन RS के अंदर कृषि का टॉपिक है। अब कृषि के अंदर अपन कृषि की प्रमुख फसलें पढ़ेंगे, कृषि उत्पादन पढ़ेंगे, नवीनतम जो है वो कृषि रिपोर्ट पढ़ेंगे। इसके अलावा कृषि क्षेत्र के अंदर ही जैसे कि विभिन्न प्रकार की जो आपके फसलें हैं उनकी किस्में पढ़ेंगे, उनके रोग पढ़ेंगे। इसके अलावा कृषि जलवायु प्रदेश, राजस्थान को दस कृषि जलवायु प्रदेश में बांटा गया है, तो वो दस कौन कौन से, उनमें कौन कौन सी फसलें होती है, वो सारी की सारी चीजें अपन इसमें देखने वाले हैं। अगला टॉपिक आपको मिलेगा जैसे कि प्रमुख उद्योग। अब उद्योग का टॉपिक जो है ये राजस्थान के लगभग हर एग्जाम के अंदर होता है, तो उद्योग का टॉपिक अपन देखने वाले हैं, जिसमें सूती वस्त्र उद्योग है, कांच उद्योग है, या फिर आपके उसके अलावा जो भी धातु उद्योग है, या फिर अपन बात करें राजस्थान में औद्योगिक संस्थाएं, रीको है, आरएफसी है, राजसीको है, रूडा है, इनके बारे में भी अपन चर्चा करने वाले हैं। इसके साथ साथ में जो भी जीआई टैग वगैरह हैं करंट अफेयर्स के, वो भी अपन इसमें देख लेंगे। तो ये प्रमुख उद्योग मिलेगा। अगला टॉपिक आपको मिलेगा जनसंख्या एवं प्रमुख जनजातियां। अब जनसंख्या एवं जनजातीय टॉपिक जो है ये बेसिकली जनसंख्या कॉमन है दोनों के अंदर, SI के अंदर, इवन लगभग राजस्थान के हर एग्जाम में जनसंख्या का टॉपिक होता है, जिसमें नवीनतम जनगणना का जो है वो अध्ययन करना पड़ता है। साथ साथ में प्रमुख जनजातियां जो है राजस्थान में कौन कौन सी जनजातियां हैं, कौन कौन से क्षेत्र में ये जनजातियां मिलती है, इन जनजातियों के जो है वो प्रमुख रहन सहन या फिर आर्थिक जो है वह गतिविधियां कौन सी होती हैं, ये अपन देखने वाले हैं इस पॉइंट के अंदर। अगला पॉइंट आपको मिलेगा राजस्थान ज्योग्राफी के अंदर खनिज का। खनिज के बारे में अपन चर्चा कर दी थी और खनिज जो है वो बेसिकली राजस्थान में दो प्रकार के होते हैं, एक होता है धात्विक, एक होता है अधात्विक। धात्विक खनिज कौन कौन से, जैसे कि लोहा अयस्क है, जैसे मैग्नीज है, जैसे कि सीसा जस्ता चांदी है, सोना है, टंगस्टन है, ये विभिन्न प्रकार के धात्विक। इसके अलावा अधात्विक के अंदर भी हम देखेंगे जैसे कि आपके जिप्सम है या फिर आपके एक प्रकार से जो है ईंधन खनिज के अंदर जैसे कि आपके पेट्रोलियम है राजस्थान में, या फिर प्राकृतिक गैस है, या फिर कोयला है, ये सारे के सारे इसमें अपन देखने वाले हैं। ये खनिज का पॉइंट जो है वो अपने विस्तार से पढ़ना है क्योंकि राजस्थान के लगभग हर एग्जाम के अंदर यह पूछा जाता है। फिर अगला पॉइंट आएगा आपके ऊर्जा संसाधन। ऊर्जा संसाधन की अगर हम बात करें तो ये SI के अंदर नहीं है, लेकिन RS Pre और मेंस दोनों के अंदर है। तो RS के अंदर जो है वो ऊर्जा का टॉपिक है। ऊर्जा जो है वो दो प्रकार की होती है, परंपरागत और गैर परंपरागत। अब परंपरागत के अंदर जैसे कि आप अगर अपन बात करेंगे जैसे कि जल विद्युत जो है वो आ जाती है, तापीय है या परमाणु ऊर्जा है। गैर परंपरागत के अंदर जैसे कि अपन सौर ऊर्जा है, पवन ऊर्जा है, बायोमास है या फिर बायोगैस है, इनके ऊपर अपन चर्चा करेंगे, प्लांट के बारे में पढ़ेंगे, वर्तमान में उत्पादन क्या है, ये सारी की सारी चीजें अपन ऊर्जा संसाधन के अंदर पढ़ने वाले हैं। उसके बाद में अगला आता है पर्यटन स्थल एवं परिपथ। RS Pre के अंदर लिखा हुआ पर्यटन स्थल एवं परिपथ। राजस्थान के प्रमुख पर्यटन स्थल कौन कौन से हैं, अजमेर के कौन से हैं, जयपुर के कौन से हैं, जोधपुर के कौन से हैं, ये सारे के सारे अपन देखेंगे। साथ साथ में परिपथ भी देखेंगे, राजस्थान के अंदर जो है वो कितने परिपथ में राजस्थान को पर्यटन की दृष्टि से बांटा हुआ है, मरु त्रिकोण क्या है, मरु परिपथ क्या है, जो आपके जेडीए जो है वो त्रिकोण वो क्या होता है, वागड़ जो है वो परिपथ क्या है, तो ये सारी की सारी चीजें अपन इसमें देखने वाले हैं। इसके बाद में दो टॉपिक आपको स्पेशली मिलेंगे जो ओनली RAS Mains के अंदर है, चूंकि जो है वो आपके पर्यावरण वाला तो लगभग हर एग्जाम में मिल भी जाता है, वन डे एग्जाम के अंदर भी। पहला पॉइंट रहेगा प्रमुख पर्यावरणीय मुद्दे, जिसके अंदर अपन अकाल है, सूखा है, मरुस्थलीकरण है, इसके अलावा भी जो भी पर्यावरण से जुड़े हुए जो मुद्दे हैं वो अपन इसके अंदर देखने वाले हैं। ये पॉइंट आपके पर्यावरणीय मुद्दे का रहेगा। इसके अलावा अगला पॉइंट है यूनेस्को की भू धरोहर एवं भू पार्क धरोहर जो है वो संकल्पना जो है वो इसके अंदर अपन देखने वाले हैं। और इसमें मुख्य रूप से राजस्थान में क्या संभावनाएं हैं, जो कि आपके RAS Mains का ही एक पॉइंट लिखा हुआ है। तो ये दोनों के दोनों पॉइंट जो है वो अपन चर्चा करेंगे बेसिकली RAS Mains के अकॉर्डिंग। बाकी जो टॉपिक आपके RS Pre में और मेंस में कॉमन है वो भी हो जाएंगे। SI में जो है स्पेशली वो टॉपिक भी आपके हो जाएंगे। इसके अलावा जो SI में या फिर इन दोनों में नहीं है वो आपके अलग से और अगर है, जैसे परिवहन का टॉपिक है जो LDC वगैरह में होता है, CET में होता है, तो वहां पर वो अपन परिवहन का टॉपिक भी कर रहे हैं। तो कहने का मतलब इसमें राजस्थान भूगोल का कोई भी ऐसा टॉपिक नहीं है जो आपके छोड़ा जाएगा। साथ साथ में चूंकि कोर्स के अंदर दो चीजों की आपके मैं गारंटी ले रहा हूं, तो दूसरा जो है वो आपको पार्ट मिलेगा राजस्थान की अर्थव्यवस्था का।
राजस्थान की अर्थव्यवस्था, राजस्थान इकोनॉमी जो है यह हर साल जो है वो अपडेट होती रहती है, तो ये भी मेरा वादा रहेगा कि इसको हर साल जो है वो अपन अपडेट करते रहेंगे। राजस्थान की अर्थव्यवस्था के अंदर कुछ बेसिक टॉपिक होते हैं, जैसे कि पहला टॉपिक आता है अर्थव्यवस्था का वृहत परिदृश्य। तो अर्थव्यवस्था का एक ओवरव्यू जो है वो अपन देखेंगे इसमें, जैसे राजस्थान के अंदर जीएसडीपी क्या होती है, पर कैपिटा इनकम क्या है, डब्ल्यूपीआई क्या है, सीपीआई क्या है, नेट जीडीपी क्या होती है, या फिर ये सारी की सारी चीजें जो है वो जीएसवीए क्या होती है, ये सारे अपन देखेंगे। फिर अगले टॉपिक के अंदर आपको मिलेगा जैसे कि कृषि का है, उद्योग का है और सेवा का, तीनों क्षेत्रों का अलग अलग जो है वो प्रमुख करंट अफेयर्स में मुद्दे कौन कौन से हैं अर्थव्यवस्था को लेते हुए। तो कृषि क्षेत्र के प्रमुख मुद्दे, उद्योग क्षेत्र के और सेवा क्षेत्र के प्रमुख मुद्दे जो है वो अपन इसमें देखेंगे। फिर अगले पॉइंट में अपन बात करेंगे समृद्धि विकास एवं आयोजना, जिसमें बेसिकली अपन बात करेंगे गरीबी हुई, गरीबी है या फिर आपके बेरोजगारी है, ठीक है ना, गरीबी, बेरोजगारी, ये सारे के सारे पॉइंट जो है वो इसी में ही आपके आने वाले हैं, किसके अंदर, समृद्धि विकास एवं आयोजना के अंदर। फिर अगला पॉइंट अपन देखेंगे आधारभूत संरचना एवं संसाधन। तो राजस्थान के अंदर आधारभूत संरचना एवं संसाधन का मतलब कि जैसे कि सड़कों को, यानी कि परिवहन को, संचार को, ऊर्जा को, इनको लेकर क्या अर्थव्यवस्था के अंदर अपडेट है और कौन कौन से इनके मुद्दे हैं, वो सारे के सारे अपन इसमें देखने वाले हैं आधारभूत संरचना एवं संसाधन के अंदर। फिर अगला पॉइंट आएगा सबसे इंपॉर्टेंट, राज्य सरकार की प्रमुख कल्याणकारी योजनाएं, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यक, निशक्त जन, निराश्रित महिलाएं या फिर बच्चों, वृद्ध जन, कृषक, श्रमिक, इनके लिए प्रमुख विकास परियोजनाएं। कुल मिलाकर इसमें एक ही चीज है, वो है राजस्थान सरकार की प्रमुख विकास परियोजनाएं एवं राजस्थान सरकार की प्रमुख कल्याणकारी योजनाएं, यानी कि राजस्थान सरकार की योजनाएं। तो इसमें अपन बहुत सारी लगभग सौ प्लस जो है वो राजस्थान सरकार की योजनाएं देखने वाले हैं। साथ साथ में आधारभूत संरचना एवं संसाधन हो जाएगा, समृद्धि विकास आयोजना, कृषि उद्योग सेवा क्षेत्र से जुड़े हुए मुद्दे, अर्थव्यवस्था का वृहद परिदृश्य, ये सारा का सारा पोर्शन जो है वह आपके राजस्थान इकोनॉमी में आपको मिलने वाला है। साथ साथ में अगर हम बात करें तो ये सारे के सारे जो टॉपिक अपन ने चर्चा करी है, ये सारे के सारे आपको राजस्थान के भूगोल के अंदर यानी कि राजस्थान की ज्योग्राफी के अंदर मिलने वाले हैं। यानी कि इस कोर्स से जो है वो आपके दोनों के दोनों पोर्शन कंप्लीट हो जाएंगे। यानी कि जिस एग्जाम के अंदर भी आपके राजस्थान भूगोल एवं राजस्थान अर्थव्यवस्था है, वहां पर चाहे कोई सा भी एग्जाम हो, आप अपने हिसाब से जो है वो टॉपिक सेलेक्ट कर लेना कि भाई मैं जैसे कि एलडीसी की तैयारी कर रहा हूं तो ये ये टॉपिक मुझे पढ़ना है, अगर मैं आरएस की तैयारी कर रहा हूं तो ये ये टॉपिक मुझे पढ़ना है, या फिर SI की कर रहा हूं तो ये ये पढ़ना है। तो आप अपने एग्जाम के हिसाब से जो है वो इसमें से टॉपिक निकाल सकते हैं और तैयारी कर सकते हैं। मान लीजिए कि आप एलडीसी की तैयारी कर रहे हैं, आपके जज की SI की करनी है, तो कुछ टॉपिक आपको अलग है जो SI में है एलडीसी में नहीं है, तो ऐसी कंडीशन में भी आप जो है वो उन टॉपिकों को यहां से पढ़ सकते हैं जो आपके SI के अंदर है, एलडीसी में नहीं है। कहने का मतलब राजस्थान ज्योग्राफी और इकोनॉमी के अंदर जितने भी टॉपिक आ सकते हैं राजस्थान के सभी एग्जाम में, वो सारे के सारे इसमें आपको कवर किए गए हैं। तो इस प्रकार से ये एक वृहत, कहने का मतलब पूरा का पूरा एक सागर है। इसमें से आपके एग्जाम के हिसाब से आपको लेना है कि चाहे चम्मच भर के लेना है, कि बाल्टी भर के लेना है, कि गिलास भर के लेना है, वो आपके ऊपर है। पूरा का पूरा आपको समुद्र मिलने वाला है राजस्थान भूगोल एवं अर्थव्यवस्था का। तो फिलहाल इतना ही रखते हैं। जो भी आपके सामने जो है वो इससे कोर्स के बारे में जो जानकारी है, जो सिलेबस है, उसके बारे में हमने चर्चा करी है। तो एक प्रकार से आप सभी के लिए ये एक अच्छी खबर भी है कि राजस्थान भूगोल एवं अर्थव्यवस्था का अच्छा मटेरियल नहीं मिलता है पढ़ने के लिए, क्योंकि कुछ कुछ किताबें हैं बहुत बड़ी बड़ी, कुछ किताबें हैं बहुत शॉर्ट में। तो अपन जो है वो बिल्कुल ऐसा मैटर पढ़ेंगे जो कि डायरेक्ट आपके एग्जाम के अंदर मिल जाए। और ये मेरा वादा है कि अपन जो भी पढ़ेंगे उसमें से 95% जो है वो आपको एग्जाम के अंदर मिल जाएगा। 5% की गारंटी कोई नहीं ले सकता, लेकिन 95% की गारंटी मैं लेता हूँ कि आपके एग्जाम में जो अपन पढ़ेंगे उसमें से प्रश्न एज इट इज मिल जाएंगे। तो फिलहाल इतना ही रखते हैं, आगे फिर से मिलते रहेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद, टेक केयर।